नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एडमंड स्पेंसर की एक Sonnet. बहुत खूबसूरत Sonnet है, उनके कलेक्शन Amoretti से ली गई है। Sonnet number 67, like as a huntsman. यहाँ एक एनालॉजी क्रिएट की गई है, एक एलेगरी आप इसको कह सकते हैं, एक मेटाफर आप इसको कह सकते हैं। एक हंट्समैन है, हंटर आप कह सकते हैं, एक शिकारी है, उसने एक हिरन का पीछा किया। हिरन पहले तो भागा, फिर वापस आया और, अ, शिकारी के पास खड़ा रहा। शिकारी ने उसको अपनी बाहों में ले लिया। उस, अ, श-, अ, अ, मतलब हिरन ने कोई विरोध नहीं किया। तो यहाँ इस Sonnet में शिकारी खुद पोइट है और जो हिरन है वो उसकी बिलवेड है, उसकी प्रेमिका है। तो बहुत खूबसूरत इमेजरी है। और जैसा कि, अ, स्ट्रक्चर होता है स्पेंसर की सोनेट्स का, मैं अभी आपको, अ, डिस्कस करूँगी साथ में। एक इंटरलॉक्ड राइम स्कीम होती है जो किसी और पोइट की सोनेट्स में नहीं मिलेगी। सोनेट्स मैंने बहुत सारी अपलोड की हैं, लेकिन ये जो राइम स्कीम, अ, आपको Edmund Spenser में देखने को मिलेगी वो किसी और पोइट में नहीं मिलेगी, किसी और सोनेटियर में नहीं मिलेगी। चलिए, अ, शुरू करते हैं। Like as a huntsman after weary chase, seeing the game from him escaped away, sits down to rest him in some shady place, with panting hounds beguiled of their play. देखिए, शुरुआत ही लाइक यानी कि सिमिली, एक कंपैरिजन है। लाइक एज अ हंट्समैन यानी एक शिकार की, शिकारी की तरह। After weary chase, weary means tiring, थकाने वाला, चेज पीछा, तो बहुत दूर तक, बहुत देर तक पीछा करने के बाद जैसे एक शिकारी, सीइंग देखकर, the game, the game का मतलब prey, P R E Y prey यानी शिकार को देखकर, फ्रॉम हिम उससे, एस्केप्ड अवे यानी बचकर भाग गया, जो उसका शिकार था शिकारी से बचकर भाग गया और शिकारी दौड़ते दौड़ते थक गया। सिट्स डाउन बैठ जाता है शिकारी, टू रेस्ट आराम करने के लिए, him in some shady place किसी छायादार जगह पर, विद पेंटिंग हाउंड्स, पेंटिंग हाँफते हुए, हाउंड्स शिकारी के साथ शिकारी कुत्ते भी होते हैं तो उनको हाउंड बोला जाता है, तो हाँफते हुए शिकारी कुत्तों के साथ, बिगाइल्ड देयर प्ले यानी बिगाइल्ड जिनको बहका गया हो, जिनको बेवकूफ़ बनाया गया हो, ऑफ देयर प्रे उनका शिकार। तो ये जो P R E Y prey है वो ही यहाँ जी ए एम ई गेम, तो दोनों का मतलब एक ही है।
कि जिन शिकारी कुत्तों को उनके शिकार ने बेवकूफ़ बना दिया हो, उनसे बचकर भाग गया हो, बहका दिया हो, वैसे हाँफते हुए उन कुत्तों के साथ शिकारी बैठा हुआ है एक पेड़ की छाँव में। तो ये एक क्वाट्रेन हुआ। जो Sonnet है उसमें टोटल फोर्टीन लाइंस होती हैं और अलग अलग डिवीज़न होता है उन फोर्टीन लाइंस का। तो यहाँ पर जो डिवीज़न है ये आप देखेंगे ऑक्टेव और सेस्टेट में है। तो एक ऑक्टेव में एट लाइंस होती हैं और वो एट लाइंस दो क्वाट्रेन्स में डिवाइडेड होती हैं। तो ये पहला क्वाट्रेन हुआ। और इस क्वाट्रेन की राइम स्कीम आप देख रहे हैं, चेज अवे प्लेज प्रे। तो A B A B, chase को हम ए बोलेंगे, अवे को हम बी बोलेंगे, प्लेस को हम फिर ए बोलेंगे और प्रे को हम बी बोलेंगे। तो ये फर्स्ट क्वाट्रेन हुआ। आगे बढ़ते हैं, सेकंड क्वाट्रेन देखते हैं। So after long pursuit and vain essay, long लंबा, आफ्टर माने बाद में, सो इसलिए, तो इस प्रकार आफ्टर लॉन्ग परस्यूट यानी एक लंबे परस्यूट के बाद, परस्यूट वही पीछा करना, एंड when, when माने जो बेकार गया, यूजलेस गया, असे का मतलब होता है एफर्ट, अटेम्प्ट। तो जो कोशिश बेकार गई, तो उस लंबी कोशिश के बाद वन आई, जब मैं ऑल वियरी, पूरा थक कर, हैड the chase फॉरसुक, ये फॉरसुक फॉरसेक की सेकेंड फॉर्म है, चेज वही पीछा और फॉरसेक माने छोड़ना होता है, फॉरसुक माने छोड़ दिया, मैंने पीछा करना छोड़ दिया, मैं थक गया और मैंने पीछा करना छोड़ दिया। The gentle dear, तो वही मासूम सा हिरन रिटर्न्ड, वापस आया। तो उसने अपनी प्रेमिका का पीछा छोड़ दिया, वो थक गया अपनी प्रेमिका का पीछा करते करते, तो वो रुक गया, छोड़ दिया उसने पीछा करना, बैठ गया थक कर। तो उसकी जो बिलवेड है वो वापस आई, महबूबा उसकी। The gentle dear, वो मासूम हिरन, रिटर्न्ड, वापस आया, the self same way, उसी रास्ते से, यानी जिस रास्ते से बचकर भागा था उसी रास्ते से वापस भी आया, यानी उसकी महबूबा वापस आई। थिंकिंग, सोचकर, to quench her thirst, to quench बुझाने के लिए, हर थर्स्ट अपनी प्यास, एट the next Brook, अगले झरने पर। तो वो जो हिरन है वो अगले झरने पर अपनी प्यास बुझाने के लिए वापस आया। तो हम तो क्योंकि आ, साथ में इसके पीछे की कहानी भी साथ साथ लेकर चल रहे हैं, लेकिन आ, वो आ, मतलब डिस्प्ले नहीं कर रहा है हमको, मतलब मैनिफेस्ट करके नहीं बता रहा है कि चल अंदर क्या चल रहा है। तो जो कहानी है वो हिरन और शिकारी की ही चल रही है। तो वो जो हिरन है अगले झरने पर, ब्रुक मीन्स झरना होता है, अगले झरने पर अपनी प्यास बुझाने का इरादा लेकर सोचता हुआ वापस आया उसी रास्ते से।
देयर वहाँ पर शी वो, यानी जो हिरन है बिहोल्डिंग देखते हुए मी मुझको विद माइल्डर लुक यानी हल्की नज़र से, मासूम नज़र से, मीठी नज़र से sought not to fly sought seek की सेकंड फॉर्म होती है। एस डबल ई के सीक माने तलाश करना या कोशिश करना। तो अब उस हिरन ने मासूम नज़रों से, मीठी नज़रों से मेरी ओर देखते हुए भागने की कोशिश नहीं की। सॉट नॉट टू फ्लाई भागने की कोशिश नहीं की बट फियरलेस बल्कि बिना डरे स्टिल अभी भी did bide bide means to remain to stay या सोजर्न आप कह सकते हैं। तो अभी भी खड़ा रहा वो, वहीं बना रहा। टिल जब तक के आई मैंने इन हैंड हाथ में हर येट हाफ़ ट्रेम्बलिंग टुक यानी उसको अभी तक येट माने अभी तक हाफ़ ट्रेम्बलिंग आधा कप कपाते हुए टुक ले लिया। तो जो हिरन है, वो अभी भी आधा कप कपा रहा है और मैंने उस हिरन को अपनी बाहों में ले लिया। तो जैसे कि साथ में कहानी दूसरी चल रही है, मैं आपको साथ में बता रही हूँ तो उसने अपनी महबूबा को अपनी बाहों में ले लिया। And with her own goodwill और अपनी हर उसकी ओन खुद की गुडविल इच्छा से, स्वेच्छा से। हर फर्मली टाइड हर उसको फर्मली कसकर टाइड बाँध लिया, अपनी बाहों में बाँध लिया, कस लिया। स्ट्रेंज थिंग ये तो बड़ी अजीब बात हुई। मी सीम्ड ये मुझको लगी, बड़ी अजीब बात लगी। टू सी देखकर अ बीस्ट एक जानवर सो वाइल्ड इतना वाइल्ड माने जंगली होता है और जंगली वो होता है अनकंट्रोल्ड जो किसी के कंट्रोल में नहीं होता, नियंत्रण में नहीं होता, बंधनों में नहीं बंधना चाहता। तो इतना आज़ाद जानवर सो गुडली वन इतने अच्छे तरीके से वन मन जीत लिया गया। W I N win win की सेकंड थर्ड फॉर्म वन है। तो इतने आराम से, इतने अच्छे तरीके से उसको जीत लिया गया मेरे द्वारा। विद हर ओन will अपनी खुद की इच्छा से। बिगाइल्ड बिगाइल्ड माने बहकाना होता है। बहलाना फुसलाना कहते हैं ना लड़की को, बहला फुसला के भगा ले गया, लड़कों पे अक्सर ये केसेस लग जाते हैं। हालाँकि भले ही वो अपनी इच्छा से गई है, लेकिन जब पकड़े जाते हैं तो लड़के के ऊपर केस लगता है कि भाई बहला फुसला के ले गया। तो अब यहाँ पर क्या है? So goodly won with her own will अपनी खुद की इच्छा से बिगाइल्ड बहलाने में आ गई। बहलाने में मतलब <laughs> वो हिरन है, वो बहलाने में आ गया, बहकाने में आ गया और मतलब अपने खुद ही मेरी बाहों में आ गया। तो ये एक एनालॉजी है, एक मेटाफर है शिकार और शिकारी का। स्ट्रक्चर आपने देखा, मैं तो पहले क्वार्टरिन में तो मैंने आपको बताया, उसके बाद तो मैं बताना ही भूल गई। देखिए तो यहाँ पर जो राइम स्कीम थी, चेज प्लेस अवे प्रे, अब यहाँ से ए बी ए बी हो गया। अब ये जो प्रे वाला बी है वो उन्होंने उठाया और यहाँ पर एस ए, फिर यहाँ बी से राइम कर रहा है तो बी, और ये सुख नया है फॉर सुख तो ये सी हो गया। फिर वे वही आ गया, बी सी और बी सी, ब्रुक को फिर से सी बोलेंगे, A B A B B C B C. अब जो ब्रुक था उसका वही राइम ली यहाँ पर, और लुक, इस लुक के साथ राइम कर रहा है तो फिर ये सी हो गया। लेकिन ये जो बाइड है ये नया है तो हम इसको डी बोलेंगे, सी डी सी डी, है ना। टुक फिर लुक के साथ राइम कर रहा है, और टाइड ये बाइड के साथ राइम कर रहा है तो सी डी सी डी, और ये जो वाइल्ड है और बिगाइल्ड है ये दोनों आपस में राइम कर रहे हैं तो इनको हम क्या बोलेंगे, ई ई। आपको दिख नहीं रहा होगा, मैंने इसको स्क्रॉल तो किया नहीं, तो अब तो दिख रहा होगा ना आपको। तो ये वाइल्ड और बिगाइल्ड ये दोनों क्या होंगे, ई ई। तो ये कपलेट है, राइमिंग कपलेट। ये आपने शेक्सपियरियन Sonnet में भी देखा था, लेकिन शेक्सपियरियन Sonnet में ये इंटरलॉक्ड राइम नहीं थी, है ना। शेक्सपियरियन Sonnet की राइम स्कीम क्या थी, A B A B C D C D E F E F G G, ये शेक्सपियरियन Sonnet की थी। हालाँकि वो जो पैटर्न था वो अर्ल ऑफ सरे ने दिया था, लेकिन शेक्सपियर ने उसको इतने खूबसूरती से यूज़ किया कि हम उसको सरे की Sonnet नहीं बोलते, शेक्सपियरियन Sonnet बोलते हैं। और ये स्पेंसर का एकदम से डिफरेंट है और उसका अपना है, और इसको इसलिए हम स्पेंसरियन Sonnet बोलते हैं, है ना। इसको किसी और का नाम नहीं दिया गया, स्पेंसर का खुद का नाम दिया गया है स्पेंसरियन Sonnet. और ये जो राइम स्कीम है इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग, इंटरलॉक्ड राइम स्कीम बोलते हैं। और Edmund Spenser को आप जानते हैं, वो अपनी एलेगरीज के लिए वैसे भी जाने जाते हैं। फेरी क्वीन अपने आप में एक एलेगरी है, तो यहाँ आप इसको मेटाफर भी कह सकते हैं और एक एलेगरी भी कह सकते हैं कि कहानी चल कुछ और रही है, जो आपको सामने दिख रही है वो चीज़ कुछ और है और उसके पीछे छिपी हुई कहानी दूसरी है, है ना। तो दो कहानियाँ साथ साथ चलती हैं, दिखता कुछ और है और अंदर उसका मतलब कुछ और होता है, तो ये एलेगरी होती है और Edmund Spenser इसके लिए जाने जाते हैं। और ये स्पेंसर की खूबसूरती देखिए, कितनी बड़ी बात उन्होंने कह दी है ना, लेकिन वल्गैरिटी नहीं है। आप इसको पढ़ सकते हैं, आराम से अपने पेरेंट्स के सामने भी पढ़ सकते हैं, कोई इसमें ऐसी वल्गैरिटी देखने को नहीं मिलेगी। आ, वैसे तो प्यार मोहब्बत की बातें हैं, हम लोग पेरेंट्स के सामने तो नहीं करते हैं, कभी कभी टीचर्स को भी पढ़ाना मुश्किल हो जाता है, लेकिन यहाँ इन सोनेट्स में आपको वल्गैरिटी नहीं मिलेगी, आप आराम से उनको स्मूथली पढ़ सकते हैं।
बड़ी स्वीट सी, सॉफ्ट सी पोएम है, जिसकी एक रूरल आइडलिक पेस्टोरल कह सकते हैं सेटिंग है। इमेजरी है, एक तस्वीर आपकी आँखों के सामने साकार हो जाती है जब आप इस पोएम को पढ़ते हैं। और थीम तो आप जानते ही हैं इन सोनेट्स की, मोस्टली लव थीम ही हुआ करती थी। बाद में मिल्टन ने जो स्फीयर है, यानी जो फ़ील्ड है या जो थीम्स का स्कोप है, उसको एनलार्ज किया। उसने रिलीजियस सोनेट्स भी लिखी हैं, पर्सनल सोनेट्स लिखी हैं, पॉलिटिकल सोनेट्स भी लिखी हैं। लेकिन बेसिकली जो थीम रही है सोनेट्स की, वो प्रेम ही रही है, मोहब्बत ही रही है, लव ही रहा है, जो आप यहाँ देख ही रहे हैं। और मुझे उम्मीद है पोइम आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूँगी। धन्यवाद।